हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज के सेशन में। तो फाइनली rrb po की सारी शिफ्ट्स सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुकी हैं और हमारे पास एग्जैक्ट डेटा आ चुका है कि लोगों के आज ऑन एवरेज कितने अटेम्प्ट्स रहे हैं, पेपर का लेवल कैसा रहा है और cut off क्या जाने वाली है। तो हम इन सब पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज भी पेपर मॉडरेट लेवल का देखने को मिला है, यानी टाइम कंज्यूमिंग पेपर आपको देखने को मिला है। उसका सबसे बड़ा रीज़न वही है, इंटरफेस वाली प्रॉब्लम आज भी लोगों को देखने को मिल रही है, स्क्रॉलिंग में दिक्कत आ रही है, फॉन्ट साइज़ पढ़ने में इधर उधर स्क्रीन करने में दिक्कत हो रहा है। इनके सॉफ्टवेयर, इनका सॉफ्टवेयर जो है वो थोड़ा सा स्लो काम कर रहा है। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद भी वही है, क्वेश्चन टू क्वेश्चन आपको जाने में भी थोड़ा सा टाइम लग रहा है, तो वो भी बड़ा इरिटेटिंग है। तो ये सारी चीज़ें सेम एज इट आज भी देखने को मिली है। रही बात शिफ्ट्स की, तो आज पहला शिफ्ट्स मॉडरेट लेवल का था, लोगों ने पचपन, छप्पन, संतावन अटैम्प्ट्स किए हैं। सेकंड शिफ्ट्स काफ़ी टफेस्ट मानी जा रही है, लोगों के अटैम्प्ट सेकंड शिफ्ट में कम हुए हैं, पचास, इक्यावन, बावन, चौवन ऐसे अटैम्प्ट्स देखने को मिले हैं दूसरी शिफ्ट्स में, क्योंकि दूसरी शिफ्ट्स काफ़ी टफ देखने को मिली है। बाकी तीसरी, चौथी और पांचवी शिफ्ट्स में वही पचपन, छप्पन, संतावन ऐसे अटैम्प्ट्स देखने को मिले हैं। तो फाइनली आप इससे क्या कंक्लूजन निकालते हैं? आज मैंने लगभग डेढ़ सौ लोगों से ऑन कॉल बात की है और मुश्किल से उसमें दो से तीन लोगों के अटैम्प्ट्स मैंने देखे हैं जो कि सिक्सटी प्लस हैं। तो यहाँ से आप क्या एनालिसिस कर सकते हैं? यहाँ से आप ये एनालिसिस कर सकते हैं कि लोगों के जो नंबर ऑफ़ अटैम्प्ट्स हैं वो पिछले वर्ष की तुलना में चार से पाँच कम हुए हैं। तो जाहिर सी बात है कि अगर चार से पाँच अटैम्प्ट्स कम हो रहे हैं और ये सबके साथ हो रहे हैं, ऐसा नहीं है कि मैं, मैंने जनरली मैंने ऐसे स्टूडेंट से बात की है जिनके पिछले दो से तीन साल से RRB PO pre continuously clear हो रहे हैं, उन लोगों से भी मैंने बात की है, उनकी भी जो पिछले वर्ष चौंसठ पैंसठ अटैम्प्ट करके आ रहे थे वो भी आज fifty six, fifty seven, fifty eight तक ही रुक गए हैं। तो जाहिर सी बात है कि अगर नंबर ऑफ़ अटैम्प्ट्स में कमी देखने को मिली है तो cut off भी कम ही जाने वाला है। पेपर का लेवल मॉडरेट है, टाइम कंज्यूमिंग पजल्स दे रहे हैं, दस से बारह परसेंट वाले पजल आ रहे हैं। बाकी ये ऑप्शंस की प्रॉब्लम, लैंग्वेज की प्रॉब्लम, ये सारी प्रॉब्लम सबको देखने को मिल रही है। तो जहाँ तक मेरा एनालिसिस है, अब की बार आपकी cut off कम जाने वाली है। अब बात आती है कि कितनी कम जाने वाली है, क्या cut off रहने वाला है। तो देखिए मैं आपको सीधे सीधे बता दूं, अगर आपने पचास से लेके पचपन के बीच में अटेम्प्ट्स किया है with accuracy, with hundred percent accuracy. देखो आरआरबी जो है भाई वो एक्यूरेसी का खेल है। IBPS PO, IBPS clerk, SBI में आप एक्यूरेसी एक आध नाइन्टी फाइव परसेंट भी लेके आते हो ना तो भी कोई दिक्कत नहीं होती, पर आरआरबी आपको एक्यूरेसी पर इनाम भी अच्छा देता है और आपकी गलती पर नंबर भी अच्छा काटता है। तो आरआरबी एक्यूरेसी का खेल है। अगर आपने पचास भी अटेम्प्ट किए हैं पर आपकी एक्यूरेसी फिफ्टी आउट ऑफ फिफ्टी है, यानी आपने पचास में पचास सही किया है, तो यकीन मानिए आपको नॉर्मलाइजेशन के थ्रू दो से ढाई नंबर तक इम्प्रूवमेंट देखने को मिल सकता है, तो आप cut off के अंदर आ भी सकते हैं, क्योंकि जहां तक मेरा अनुमान है cut off 50 से लेके 55 के बीच ही रहने वाली है, 55 से ज़्यादा नहीं जाने वाली है, क्योंकि नंबर ऑफ़ अटैम्प्ट्स लोगों के काफ़ी कम हुए हैं। जाहिर सी बात है, अगर किसी ने अंठावन अटैम्प्ट किया है, संतावन अटैम्प्ट किया है, साठ अटैम्प्ट किया है, तो एक दो क्वेश्चन उसके गलत होते हैं। एक दो क्वेश्चन गलत होने पे उसके नंबर भी पीछे की तरफ जाते हैं। तो जाहिर सी बात है कि cut off जो है वो 50 से 55 के बीच में जाने वाला है। अगर आपने 50 अटैम्प्ट्स किया है विद योर 100% एक्यूरेसी, तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप सेफ जोन में हैं। आप पचपन, तिरपन, बावन अटैम्प्ट किए हैं, आप डरिए बिल्कुल मत। अगर आपकी एक्यूरेसी है तो आपका रिजल्ट क्लियर होने वाला है। आप अपने आगे आने वाले क्लर्क के एग्ज़ाम पर फोकस कीजिए, क्योंकि उसमें भी ये सारी चीज़ें सेम एज it देखने को मिलेंगी और उसमें भी लोगों को दिक्कतें होंगी, तो उस पर फोकस कीजिए। जो लोग मेंस की तैयारी करना चाहते हैं वो ये मान के चलें कि भाई उनका रिज़ल्ट है और उनका मेंस, उनको मेंस देने जाना है, तो वो लोग मेंस की तैयारी कर सकते हैं, rrb क्लर्क के लिए फोकस्ड हो सकते हैं, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मेरे हिसाब से जिन्होंने भी पचास बावन अटैम्प्ट किया है उनको डरने की ज़रूरत नहीं है, बस आपकी एक्यूरेसी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। एक्यूरेसी अच्छी रहेगी, आपको नॉर्मलाइजेशन के थ्रू नंबर अच्छे मिलेंगे और आपका सिलेक्शन होगा, तो डरिए मत बिल्कुल। मैं आपके साथ हूँ। मेरा एनालिसिस, मैंने बहुत अच्छे अच्छे लोगों से बात की है, मैंने बहुत ऑन एवरेज स्टूडेंट से भी बात की है, मैंने बहुत सारी जगह से डेटा कलेक्ट किया है, तो आपके जो एवरेज हैं वो ऑन एवरेज जो अटैम्प्ट्स हैं वो पचपन संतावन ही रहे हैं, तो cut off भी इसके अंदर ही बनने वाला है। पहली बात तो ये। दूसरी, अब एक चीज़ और देखने को मिल रही है कि इस बार जो आरआरबी ने एग्ज़ाम डेट से चार दिन पहले एडमिट कार्ड निकाला था, उसकी वजह से काफ़ी लोग को ट्रांसपोर्टेशन में समस्या देखने को मिली है। तो जो लोग ये सोचते थे कि हम किसी और स्टेट के हैं और जिस स्टेट में वैकेंसीज ज़्यादा आई हैं वहाँ पे हम भर देंगे, तो बहुत सारे लोगों को ये ट्रांसपोर्टेशन की समस्या होने के कारण बहुत सारे जो हैं वो अब्सेंट रहे हैं एग्ज़ाम हॉल में, ठीक है। तो देखने को ये मिला है कि जहाँ से जो भी मुझे डेटा अभी कलेक्ट हुए हैं तो लगभग 80% लोग ही प्रेजेंट रहे हैं, यानी एग्ज़ाम में आपके 20% लोग प्रेजेंट नहीं हो पाए हैं। तो ये भी एक फैक्टर साबित हो सकता है आपके जो cut off है कम जाने की, ठीक है। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, cut off का टेंशन मत लीजिए। आपने 50 भी अटेम्प्ट किए हैं पर एक्यूरेसी है तो आप निकल सकते हैं, ठीक है। आपने 55 अटेम्प्ट किया है, आप एक्यूरेसी के साथ हैं, आपका एग्ज़ाम निकलने वाला है। आप अपने क्लर्क एग्ज़ाम पे फोकस कीजिए। मैं सबको ऑल द बेस्ट कहना चाहूँगा और मैं एक चीज़ आप लोग से ज़रूर कहना चाहूँगा कि सभी लोग अपने अटेम्प्ट्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। फाइनल और कुछ भी डिटेल्स अगर आप मेरे सामने आएगी तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा।